नोने निखाया था यह काने के लिए काने के लिए वेट कर रहे हूं यह ओडर रहे हैं हलो दोस्तों कैसे आप सब आई होप आप सब लोग बढ़ी आउंगे तो आज मंडे हो गया वही और होली का त्योहर भी सही से निकल गया आई होप आप सब लोग अभी अच्छा गया हो ओली का त्योहर आप कमेंड करके जिरूर बता ना आपको ओली का फैस्टिवल कैसा गया है और याज जैसे मैंने आपको बताया था ना व्लॉग में अज लेट स्टार्ट कर रहे हैं थोड़ा बारा बच चुक हैं तो लंच और पसंते चिपस भी निखा रही कुछ निखारी बतानी क्या हो गय यह खिचडी वनाओं खिचडी निखारी है तो बड़ी मुस्किल हो रही है और मतलब इतनी कम जोर हो गेना वीक नहींस आरहे बहुत उसे पानी तो पी रहे हो पानी के खूब पीरिया ना दूट पीरिय जीनु को दिखाया तो तो नीचे अभी तो जीनु सब के साथ खेल रही है तो यार यहां ना जीनु का दलिया बनके राइडी हो गया है और वीच में वीडियो रोकनी पड़ी थी क्योंकि जीनु ने पॉटी कर लिए तो इसलिए मम्मी नावाज लगाई थी नीचे दर बीसे जीनु को जीनु का मूँ निकल गया इता सामों जीनु का बच्चों के लिए निकला था है यहां मैं जीनु के लिए दलिया ले आहीं हो और थोड़े सा दई लियाएं क्योंकि दई कि साती हैं बीना दई के कुछ निगाती हो और टी भी सामने में ना उन कर दिये तब बड़ी मुश्कल से खाया उसने वरना बिल्कुल कुछ भी निखा रही थी हो और साम की टाइम को हम लोग आ गए हैं पीजा थीटर में क्योंकि यार कुछ ना खाने का मन कर रहा था कुछ बड़ दूर कहीं जा नहीं सकते हैं तो यहीं पर खा लेते हैं क्योंकि जीनो की तवे खराब है तो दूर तो आनी सकते हैं तो मम्मी के पास जीनो को छोड़ के आ और यहां काफी अच्छा पीजा थेटर यहां पे पीजा काफी अच्छा मिलता वतलब डॉमिनो बगेर से कम नहीं है अच्छा मुल्चा होगा तो यह प्याजना पूरी खाना की दिमाग खाओ अगर और और मैंस तो एक बाद खावी लिया था किट्टू लिया था वह तो तुरा खाली बड़ा हम लोग हैं बुटकर्ड खाके बैड़ गया है अपर जब तक निया रहा था मैंने का क्या को अपस लोग से बात ही कर लेता हूं पीज़ा निया रहा हुआ है इंटीरियर इनका काफी अच्छा है अपर काफी ना स्पेस पर बना रखें जो सिटिंग एरी बैठने का जो भी है काफी पेस पर है क्योंकि यह कोबिड वगारे कि इसन बहुत स्पेस दे रहता है करी है क्यों और यारा आज नब बाहर बहुत तेे लादी चलिए यह क्यों लोड़ गया दू़ आप्य मारे तो काफी दूल बरगी फिर ना इस पर दूल्धाँ और मैं कामों में यह एक पाहनना तो बूल गुदी मिला है कि या अगया हमारा पीजा है बहुत गरम है कीज इसमें तर्मा गरम कैसे काओगे तो भी इस्टार्ट करो अभी तुगारम है अचीज से वैसे बहुत गरम हो जाता है तो हम थोड़ी देर वेट कर रहे हैं कोपी लेते हैं अब तक कर दो बर्वार के टीज डाला हुआ है तो है कि अच्छाप मैं भी डालागा है विआर खाने के टाइम हो गया खाना बन रहा है दाल मैंने चड़ा दीया रहर की दाल बन रही है और एक गैस पर जनू की बोटर रग दिया है वोई लोग दाल में नहीं डालेंगे कि अल्रेडी सब्जी रख्च हुई है तो यह थोड़ी रख्च हुई है और यार पापा गया थे मट्र के लिए कड़ाई मट्र आपके ताइम ने मिल पार आपको मम्मी से पूछ लेती हूं बनाओं या ना बनाओं पापा का मन है नहीं यह मम्मी कडाई मत्र बनानी है कडाई मत्र अरेयर की दाल रग दी वना चिली वे नहीं रख्की चलो टीज़ी हाँ देरियू मत्र तो मत्र थोड़ी चली भी रख्की है बट वह कम पड़ जाए तो थोड़ी मम्मी को रहती हूं ममी चल देंगी बट जब तक अब आके त्यारी कर लेती हूं अब मिलो मत्र मसाला कड़ी बनाती हूं क्रोडी मत्र को याला ट्राइए करते इस वार किन्या तो उसके लिए मैंने यार चीज़े को सब ले लिए और मत्र को मैने रख दिया थोड़ा बॉयल होने के लिए मत्त थोड़ी सॉफ्ट हो जहां पूरी सॉफ्ट नी थोड़ी सॉफ्ट हो जाए उसके बाद सिम्स को यूज करूंगी सब्सक्राइब तो यहां मतर रखें थोड़ी सी बॉयल हो जाएगी है यहां मैंने ले लिया यह सारा राज टमाटर लैसुन थोड़ा सा दही ले लिया है मैंने इसको फैंट लोगे और बस फटावट से स्टार्ट करता है बनाना तो अब यह सारी चीजे मैं काट लियूं दाल तो बनी रिये साइड में और यह भी काट कर लियूं क्योंकि वैसे इनको थोड़ा फ्राय करना ना उसके बाद पीसना भी ग्राइंड करना तो इसलिए मैंने बड़ा बड़ा ले था कि मशाला थोड़ा सा बुंजे और ज्यादा नहीं भूनना थोड़ा सा ही पूनना है और इतने में डाल भी बना दसे बहुते हूं अब तक में जीरे शोग लें तो मैं तड़का लगा रहूं जीरे हींसे और मसाले जब थंड़ा ठंड़ा है फिर मैं इसको पीस और यहां पर मैंना कस्मीर लाल मिर्च डालती हूं पीस्टे टाइम में डाल लेती हूं क्योंकि ना जो पेष्ट उसका कलर काफी अच्छा जाता है तो इसलिए मैं पहली डाल रहूं इसको ग्राइंड कर लेंगे और इसी कड़ाय में फिर तेल लगा के मैं इसी में छोग और लाल मिर्च पाउडर एड्ड कर दिया और इस मसाले को जब तक भूण है अब तक यह ना तेल छोड़ दिया तो इसको डाल दिया और इसको चलाते रहना देवर बिल्कूल नहीं छोड़ना क्योंकि फिर अगर छोड़ देंगे तो दाने दाने सो जाएंगे तो जब तक और जब मसाला बून गया तो मैंने इसमें एड कर दी मट्र और अब मट्र जी जितना पतला रखना है यह चावल बनाया तो थोड़ा सा पतला रखोंगी मैं तो मैंने जार को दो के वही पानी डाल दिया और इसे दस मिनट के लिए पका लेंगे जब तक मट्र बहुत है और ग चावल रोटी सबजी सब कुछ रह दिये और यह थाली जाय रही है पापा के पास और अब यह रात का टाइम हो चुका है खापी के तो फिरी हो चुक है हम लोग और जीनू यहां पर मस्ती करते है डेली और रात को ऐसी करती है और बच्चों में और कितनी एनरजी रहती है बिमार होते भी बहुत अनरजी रहती है तो चलिए दोस्तों आज के व्लोग का एंड करते हैं पर बिलते हैं आप से कल दुबार अगर वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज वीडियो को लाइक शेयर कॉमेंट करना ना भूलें और अपना ध्यान रखिए खुश रहिए बा